Hello everybody, welcome to Magnet Brains. This is Shweta Thakur, your social science educator. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सभी वीडियो कोर्सेज प्रोवाइड करवाए जाते हैं, that to be free of cost. We also provide you CBSE and other state board के fully organized courses with daily practice paper. And हमारे पास e-books and e-notes की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आज हम class 10 social science political science का power sharing पढ़ने वाले हैं। आज हम स्टार्ट करें chapter 1 civics का power sharing, और हम देखेंगे सबसे पहले इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, उस चैप्टर का ओवरव्यू जो है हम लोग देखने वाले हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कौन-कौन से टॉपिक्स को जो है कवर किया जाएगा। तो टॉपिक्स टू बी कवर्ड में है सबसे पहले introduction. Introduction means power sharing क्या है, डेमोक्रेसीज में पावर को किस तरीके से शेयर किया जाता है और पावर को डिवाइड करना क्यों ज़रूरी है, वो हम देखेंगे इंट्रोडक्शन में, राइट। हम बात करेंगे power sharing के बारे में, हमारे जो डिफरेंट ऑर्गन है गवर्नमेंट के, उसमें किस तरीके से पावर को शेयर किया जाता है। तो हम लोग एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देखेंगे हमारे power sharing के बारे में। भाई डेमोक्रेसीज में किस तरीके के से पावर को जो है वो शेयर किया जाता है, किस तरीके से डिवाइड किया जाता है, क्यों ज़रूरी है पावर को डिवाइड करना, वो हम देखेंगे power sharing में। उसके बाद किस तरीके से देखेंगे, हमारे पास दो ब्यूटीफुल सी कंट्रीज है, बेल्जियम एंड श्रीलंका के स्टोरीज के साथ। बेल्जियम एंड श्रीलंका, राइट, इन दोनों कंट्रीज की जो छोटी-छोटी दो स्टोरीज हैं हमारे पास, उनके थ्रू, थ्रू जो है हम देखेंगे power sharing. फिर हम देखेंगे मेजोरिटेरियनिज्म इन श्रीलंका, श्रीलंका ने किस तरीके से पावर को शेयर किया, किस तरीके से मेजॉरिटी ग्रुप ने वहां पे रूल किया, वो देखेंगे हम मेजोरिटेरियनिज्म इन श्रीलंका में। फिर आएगा अकोमोडेशन इन बेल्जियम, बेल्जियम ने किस तरीके से पावर को शेयर किया, वहां पे थ्री लैंग्वेज स्पीकिंग ग्रुप है हमारे पास। जब हम अपनी स्टोरीज में देखेंगे जर्मन, डच और फ्रेंच, फिर भी उन्होंने किस तरीके से पावर को अकोमोडेट किया, किस तरीके से, वो हम देखेंगे इसमें अकोमोडेशन इन बेल्जियम में, राइट। फिर आएगा ये जो दो स्टोरीज है हमारी जो हमने पढ़ी बेल्जियम एंड श्रीलंका से रिलेटेड, इनसे हमने क्या सीखा। भाई हर स्टोरी से कुछ सीखते हैं, तो इन दोनों स्टोरी से बेल्जियम एंड श्रीलंका की हमने क्या सीखा, तो learning from stories of Belgium and Sri Lanka, right. और उसके बाद आता है why power sharing is desirable. भाई डेमोक्रेसी में power sharing की क्या इंपॉर्टेंस है, क्यों जरूरी है power sharing, तो वो हम इसमें देखेंगे, राइट।
नेक्स्ट हमारा आएगा फॉर्म्स ऑफ power sharing. किस तरीके से मॉडर्न डेमोक्रेसी में power sharing की जाती है वो हम देखेंगे फॉर्म्स ऑफ power sharing में। किस तरीके से डिफरेंट ऑर्गन्स में जो है पावर को डिवाइड किया जाता है, डिफरेंट लेवल पे गवर्नमेंट को डिवाइड किया जाता है, तो वो हम देखेंगे फॉर्म्स ऑफ power sharing या modern forms of power sharing की हम बात करें। एंड सबसे इंपॉर्टेंट ncert सॉल्यूशन, वही चैप्टर इनकम्प्लीट है ncert सॉल्यूशन के बिना, तो उसके बाद देखे जाएंगे ncert के सॉल्यूशन। फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे। देखिए कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन का वेटेज बढ़ गया है, बढ़ गया इन द सेंस 20% अब आते हैं, 20% आपके कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, राइट। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की बहुत ज़्यादा, कॉम्पिटेंसी बेस्ड में भी स्पेशली मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन 20% है, 20 मार्क्स के आपके आएंगे, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इसकी इनकी। तो हम देखेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन इस चैप्टर से रिलेटेड। फिर हम देखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जितने भी मोस्ट, भाई power sharing chapter जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो हम इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। एंड फिर आएगा हमारा कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, राइट। तो इस तरीके से हम अपने power sharing chapter को कंप्लीट करेंगे, राइट। तो ये था आपका chapter overview. आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं कहाँ पर, यूट्यूब पर है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पर, राइट। आप हमें फॉलो कर सकते हैं कहाँ पर, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp पर। हमारे पास E-Notes एंड ई बुक्स की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। टॉप कोर्सेज की अगर हम लोग बात करें, cbse, Delhi, Bihar, UP, MP and Rajasthan boards के साथ हम डील करते हैं। वैदिक मैथ्स की क्लासेस हैं, crash course and spoken English, English Hindi, English and Hindi दोनों मीडियम में। With this end of today's session, I hope you like today's video. Don't forget to hit the like, share and subscribe button. See you all next time. Have a nice day.